राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं वा बंधों संसकार की पाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज बिसाखमास बुद्धमार के दिन मैं आपके लिए लिकराए हूँ भगवान शी गनेश्ची की कथा बंधों भगवान गनेश्ची जोकी सरव पूजनिय है और जिन की पूजा सब से पहले की जाती है बंधों यदि गनेश्ची की पूजा सब से पहले ना की जाए तो गनेश्ची हर कारे में विघन डालतेती हैं इसलिए गनेश्ची को सब कारियों से पहले पूजा जाता है स्वयम भगवान शिर्ची ने गनेश्ची को वर्दान दिया था कि उनकी पूजा सरप्रथम होगी बंधों आज मैं आपके लिए गनेश्ची की कथा लेकर आई हूँ जिसे सुनने मात्र से गनेश्ची भगवान आपके हर काम शिक्र पूरे करेंगे बंधों यदि आपने हमारी चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की जानकारे सबसे पहले हो सके बंधों वीडियो को पूरी सुने सुनने के बाद कमेंट बोक्स में जे गनेश्च भगवान की जरूर लिखें बोलो गनेश्च भगवान की जे हो भगवान शिव ने विश्णू को शोडश उपचार युक्त गनपती पूजन की विधी बताई तब भगवान विश्णू ने गनेश ची की सो दिव्य वर्षो तक उपासना की उनके घोर तब से प्रसन होकर गजानन साक्षात प्रगट हुए और बोले मैं तुम्हारे तब से प्रसन हूँ बोलो क्या चाहाते हो विश्णू जी बोले मधु कैटब नाम असुर अतिप प्रबल हो गए है अतैव उनके वद का उपाय कीजिए श्रीक नेश चीनि कहा बैकुंठनात यदि आपने पहले ही मेरा पूजन किया होता तो अब तक असुर प्रास्त भी हो गए होते विश्णू जी बोले गजानन मुझे आपका प्रभाव विदित नहीं था अब आप पही कीजिए जिससे मैं उन असुरों का वद करने में सफल हो सकूँ हे नात इसके साथ ही मुझे अपनी अनन्य एवं दुरलब भक्ती भी प्रदान करें भगवान विश्णू की प्रात्ना संकर गजानन ने कहा ऐसा ही होगा रमानात आपके हाथ उन असुरों का अतिशिक्र वद होगा इस से चतुरानन का भे भी दूर हो जाएगा और आपको महान यश्ट की प्राप्ती होगी हे विश्णू अब आपके करें में कोई विघन नहीं आएगा वर देकर भगवान गजानन अंतर ध्यान हो गए और भगवान विश्णू महा से लोटकर अपने स्थान पर पहुचे जहां उन्होंने दोनों असुरों को युद्ध के लिए तयार देखा त्रीलोकी नात को वहाँ आया देखकर उनकी और छपटते हुए वे असुर बोले तुम बड़े डरपोख हो विश्णू जी हसे और उन्होंने युद्ध करके शिग्र ही मदुकैटप का वद्ध कर दिया जहां उन्होंने भगवान गजानन की अरादना की थी वह स्थान सिद्ध छेत्र के नाम से प्रसिद्ध हो गया शी सूची बोले हे रिषयों महारिषु भिगू ने सौम कांद को गनेश चरेत्र का वर्नन करते हुए राजा भीम का व्रितांद भी बताया वे बोले राजन भीम कॉंडिन नेपुर का राजा था उसकी पती व्रता पत्नी का नाम चारू हासिनी था उसका दामपत्य जिवन सुक से वैतीत हो रहा था क्रिन्तु ब्रिधा अवस्था की और अगरसन होने पर भी संतान ना होने का दुख उन्हें पीडित करता था राजा ने रज्य अपने विश्वास पत्र अमात्य को सौप दिया और स्वैम वन को चल दिया वैवन में भ्रवन करता हुआ महारिशी विश्वामित्र के आश्रम में पहुँचा तो महारिशी ने उसकी ओर देखा और पूछा तुम कोन हो और यहां किस उदेश्य से आये हो राजा बोला प्रभो विधर्व देश का राजा हूँ कॉंडिन ने पूर मेरी रायधानी है मेरा नाम भीम है मेरी व्रिद अवस्ता आ पहुँची लेकिन संतान सुक अभी तक प्राप नहीं हुआ इसलिए आपकी सेवा में उपस्थित हुआ हूँ मैं नहीं जानता कि मुझ जैसे कर्तब विनिष्ट एमम धर्मग के विक्ति को भी इस दुर्भाग्य की प्राप्ति क्यों हुई महारिशी ने कहा राजन पुर्व जनम में तुमने भगवान गजानन का अपमान किया था फलस्वरूप इस जनम में निसंतान हो यदि उन्हें प्रसंद कर लो तो तुम्हें अब भी सुन्तान सुक से वन्चित नहीं रहना पड़ेगा राजा ने पुर्व जनम के बृतांत की जिग्यासा व्यक्त की तो महारिशी विश्वामित्र बोले महाराज तुम्हारे कुल में बहुत पहले भीम नाम का एक अन्य प्रतापी राजा हुआ था उसकी पतनी सुन्दर और पती ब्रता थी उससे राजा को एक पुत्र की प्र लांग था उसके श्रीर से दुर्गंद आती थी माता पिता ने उसका नाम दक्ष रखा अनेक प्रयासों के बाद भी उस बालक की मुकता और बधित्ता वा विकलांगता दूर नहीं हुई हे राजन किसी ने राजा को प्रामश दिया कि यदि बालक अपनी माता के साथ तीधाटन करे तो संभव है कि इसके रोग दूर हो जाएं परमर्श अनुसार राजा के आदेश से रानी अपने पुत्र को लेकर तीधाटन को चल पड़ी मार्ग में चोरों ने उसे लूट ल दिया यहां तक कि उसके पास जीवन यापन के लिए भी धन नहीं रहा तब उसने एक शिव मंदिर में शरन ली और बालक को वहीं छोड़कर भिक्षा मांगने हैं तू एक गाम में गई पीछे से उस मंदिर में एक धर्मक के ब्रामन आया उसके श्रीर के सपर्ष मात्र से वहें बालक निरोगी हो गया रानी शिवाले में लोटी तो अपने पुत्र को सुंदर और निरोगी देखकर बड़ी प्रसन होई उसने ब्रहामन देवता का पता लगाया तो ग्यात हुआ कि वहें धर्मग्य ब्रहामन गनेश्ची का उपासक था बाद में उसने रानी को भ उनों ने भगवान गजानन की उपासना की तो प्रसन होकर गनेश्ची ने स्वपन में कहा कि तुम मेरे परमभक्त महारिशी मुद्गल के पास चाओ उनके उद्यम से तुम्हारे सभी अभिष्टों की पूर्ति होना संभव है महारिशी भ्रिगु ने कहा है सौमकांत में एक दिन उन्हें वे आश्रम मिला महारिशी मुद्गल को उन्होंने अपना सब बृतान सुनाया तो महारिशी ने श्री गनेश के एक काक्षरी मंत्र गम के अनुष्ठान का उपदेश दिया बंधों गम शबत बहुत ही अधिक शक्तिशाली है यदि आप भी भगवान गनेश जी के गम शबत का बार बार जब करते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपकी मनों कामना पूरी ना हो सो बंधों गनेश उस्सव के दिनों में ही गम शबत का अधिक से अधिक उच्चारन करें राजा भीम ने जिग्यासा व्यक्त की महमुने आपके शिमुक से यह चरित्र सुनकर मैं अश्चरे चकित हूं एक ब्राहमन के श्रीर का स्पर्ष कर बहने वाली वायुक के स्पर्ष मात्र से यह बालक रोग रहित और सुन्दर कैसे हो गया विश्वा मित्र भोले राजन इसमें अश्चरे कैसा भगवान गजानन चाहें तो किसी भी निमिश से अभिष्ट प्रदान कर सकते हैं सुनो एक समय की बात है सिंधू देश के एक पल्ली नामक गाम में एक धनिक वैश्य रहता था उसका नाम कल्यान था उसकी पत्ने का नाम इंदू मती और पुत्र का नाम बल्लाल था एक दिन वैश्य पुत्र अपने मित्रों के साथ वन में गया वहाँ उन लोगों ने एक ऐसी शिला देखी जिस पर कोई मोती सी अंकित थी उन्हों ने उसे गनेश्वर नाम देकर पूजन अरंब किया और सब ने मिलकर वहाँ एक मंड़ भना कर सब मनाया उस दिन से अपने सब मित्रों के साथ वह वेश्य पुत्र रात दिन वही रहकर गनेश्ची की उपासना करने लगा जब वे घर नहीं पहुँचे तो माता पिता को चिंता होना सोभाविक था वे उन्हें ढूंटते हुए उस जंगल में आए और सब बालकों को उपासना आदी में लगे देखकर उनके माता पिता आदी ने कल्यान से कहा कल्यान तुम्हारे पुत्र ने हमारे बालकों को भी पागल बना दिया है जो अरन्य में पड़ी हुई शिला का पूजन अराधन कर रही है इसलिए तुम अपने पुत्र को रोको अन्यथा हमें उसके साथ कठोरता का वैभार करना पड़ेगा यह सुनकर कल्यान ने उस मंडब को गिरा दिया और अपने पुत्र को मानने लगा उसने उस गने शिला को उठा कर दूर फैंका और सब बालकों को वहां से भगा दिया महारिश्वी विश्वा मित्र बोले है राजन इस से वैश्य पुत्र बल्लाल को मानसिक पिडा हुई उसने पिता से हाथ जोट कर निवेदन किया पिता जी आप भले हैं मुझे दंडित क लेकिन उन सरवात्मा भगवान गनाध्यक्ष का अपमान ना करें वे अपने भकतों के सभी विग्णों का हरं ने वाले वा कल्यान कारी देव हैं उनके समान अन्य कोई बड़ा देव नहीं है वैश्य ने क्रोधा वेश में कहा मूरक इस पत्थर को सरवात्मा कहता है देख पुर्वक बांद कर बोला अब भी अपने भूल सविकार कर लें और गनेश की भक्ती छोड़ कर अपने कारे में लग जा किन्तु पुत्र ने पिता की बास स्विकार नहीं की वह उसे गाली देता हुआ चला गया बालक को अपने पिता की निश्ठुरता पर क्रोध आ गया और उसने पिता को शाप दे डाला तुमने मुझे इस निज्जन वन में अकेला ही निद्यता पुर्वक बांद कर छोड़ दिया है फलस्वरूप तुम बहरे गुंगे अंधे और विकलांग होगे काफी समय वेतीत होने वावरिक्ष से बंधा रहने के कारण बालक ठक गया रस में उनकी और से भी निराश हो गया तो उसने आतमगात करने का निश्चे किया वेह वरिक्ष से ही सिर्फ ओडने लगा वेह बालक पीड़ा और निराशा के कारण रोता हुआ बोला विगनेश आपके भगत पर ऐसा महान संकट है और आप सुनते ही नहीं पता नहीं आप कही हैं भी या नहीं यदि हैं तो फिर आते क्यों नहीं तभी उसने देखा कि सामने से एक ब्राहमन आ रहा है उसने तुरंत बालक के बंधन खोले और सिर पर हाथ फेरते हुए कहा बस तुम्हारी पुकार सुनते ही तो मैं यहां आ गया हूं तुमने पिता को जो शाप दिया ह वह सत्य होगा और यह स्थान तुम्हारे नाम पर बल्लाल विनायक के नाम से प्रसिद हो जाएगा इधर कल्यान का श्रीर उसी समय से रोग ग्रस्त हो गया उससे दुरगंद आने लगी वह बहरा गुंगा विकलांग हो गया उसकी दशा देखकर पत्नी को बहुत दुख तो वहां उसे गनिश्वर के पूजन में लगा देखा इससे उसके मन में बड़ी प्रसंता हुई उसने पुत्र से कहा कि पुत्र यह तो तु बड़ा शुबकारे कर रहा है प्रंतु तेरे पिता की दशा बहुत दैनिया हो गई है उन्हें भी चलकर देख ले वस माता पित पिता तो अनिकते हैं यथात माता पिता तो भगवान गनिश्वर ही है जिनकी मैंने शरण ली है इन्हीं भगवान का निरादर करने के कारण पिता जी की ऐसी दशा प्राप्त हुई है पिता जी को ऐसी दशा प्राप्त हुई है उनकी सेवा करना तुम्हारा भी तो कर्तव वे हैं क्योंकि पत्नी के लिए पती की सेवा ही सर्वोपडी है माता ने कहा पुत्र अपने जनम दाता पिता को शाप से विमुक्त कर दो मैं तुम से विनाई करते हूँ यह सुनकर बल्लाल ने कहा माता मैं तो अब कुछ भी नहीं कर सकता अगले जनम में तुम एक राजा की म निकाल देगा फिर एक शिवाले में एक गनपती भगत ब्रहामन के सपर से तुम्हारे दक्ष नामक पुत्र का श्रीर निरोग और सुन्दर हो जाएगा यह राजन यह समस्त घटना चक्र उसी वाने के अनुसार घटित हुआ था बोलो श्री गनेश ची भगवान की जए र शियर भी जरूर करें धन्यवाद